हेलो दोस्तों, मैं हूँ राजू और आज आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि अचार के लिए सबसे बेस्ट आम कौन सा होता है। दोस्तों अलग अलग वैरायटी के आम होते हैं अलग अलग कलर के आम होते हैं तो उनमें सबसे बेस्ट अचार के लिए कौन सा आम होता है? दोस्तों, ये चीज़ क्या आपको पहले से मालूम थी? अगर आपको पहले से मालूम थी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताएँ। दोस्तों, आप भी घर पर अचार बनाने की तैयारी कर रहे होंगे क्योंकि अभी अचार बनाने का सबसे बेस्ट समय होता है। तो हमने यहाँ पर कुछ कच्चे आम पहले से तोड़ के रखे थे। मैं आपको इस वीडियो में सब्ज़ी भी बना, बनाकर बताऊँगा कि उससे आपको साफ़ बिल्कुल सही तरीका मालूम हो जाएगा और सही बेस्ट आम कौन सा होता है अचार के लिए, उसके बारे में भी आपको बिल्कुल सही जानकारी प्राप्त होगी। तो हमने यहाँ पर चार पीस अलग आम के लिए और चार पीस लिए अलग आम के। तो जो ये पीला कलर का, हल्का पीला कलर का आपको आम दिखाई दे रहा है, वो अचार के लिए बेस्ट नहीं होता है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको वीडियो में आगे लास्ट तक बता दूँगा कि ये अचार के लिए बेस्ट कौन, क्यों नहीं होता है। और जो ये गहरे हरे रंग में आपको आम दिखाई दे रहा है, वो सबसे बेस्ट और सबसे उपयुक्त रहता है अचार के लिए। दोस्तों, इन दोनों में काफ़ी डिफरेंट होता है, जो आपको धीरे धीरे आगे आप वीडियो देखोगे तो आपको सब मालूम चल जाएगा। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, आप अपने घर में बड़े बुज़ुर्ग होंगे तो उनसे आप एक बार पूछोगे तो आपको सबसे जो बेस्ट होता है अचार के लिए आम, उसके बारे में जानकारी अच्छे से मिल जाएगी। दोस्तों, मैंने खुद ने ये बना कर देखा है और आप भी यकीन कीजिए आपको अचार बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार होगा और काफ़ी स्वादिष्ट भी रहता है। तो चल चलिए दोस्तों, करते हैं सब्ज़ी की तैयारी। उसमें आपको साफ तौर पर दिखाई देगा कि कौन सा आम अचार के लिए सबसे बेस्ट और उपयुक्त रहता है। तो दोस्तों, वीडियो को कर दीजिए अभी इसे लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो दोस्तों, चलते हैं सब्जी बनाने के लिए। तो हमने यहाँ पर कैरी को पहले से काट के रखा था टुकड़ों में, तो उनको अच्छी तरह से पहले दो से तीन बार अच्छी तरह से साफ़ कर लीजिए और इनको आप गैस पर रख दीजिए। तो दोस्तों, गैस पर रखने के बाद में आप इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर डाल दीजिए और इसमें डाल दीजिए नमक। हल्दी पाउडर डालने से ये होगा कि हमारी जो सब्ज़ी बनकर तैयार होगी उसमें कलर काफ़ी अच्छा रहेगा और नमक कैरी में अच्छी तरह से समा जाएगा। और इसके साथ साथ ही हम पहले से हमने यहाँ पर आधा किलो कच्ची आम लिए और उसके साथ साथ ढाई सौ ग्राम हमने यहाँ पर मेथी लिए। तो मेथी को पहले से भिगो के रख देना। जब कैरी आपकी पचास परसेंट गल कर पककर तैयार हो जाए उसके बाद में आपको मेथी डालना है। क्योंकि इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि जब हम साथ साथ कैरी और मेथी को डाल देते हैं तो मेथी फूटने लगती है और फूटने के बाद में ये कड़वापन दे सकती है। तो 50 परसेंट जब आपकी कैरी पककर तैयार हो जाए उसके बाद में आप इसमें मेथी डालना। इसके साथ साथ ये करते हैं मसाले की तैयारी। तो हमने यहाँ पर मिर्ची ली है, अदरक ली है और लहसुन लिए, इनको आपस में सबको एक साथ कूट लेंगे। आपको मिक्सर ग्राइंडर में इनको बिल्कुल भी नहीं पीसना है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो हमने यहाँ पर गैस पर कढ़ाई रख दी है, उसमें डालेंगे जीरा। और यहाँ पर आपको सबसे जो ज़रूरी बात है, आप इसमें जब कुकिंग ऑयल यूज लेते हो तो आप सरसों का तेल ही यूज लीजिए, रिफाइंड ऑयल आपको यहाँ पर यूज नहीं लेना है। अब जो हमने यहाँ पर मिर्च, अदरक और लहसुन का पेस्ट कूट कर तैयार किया था उसको इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे तरह से पका लेंगे। अब इसके साथ साथ आप बेसिक मसाले डाल दीजिए, जो आपको मसाला डालना हो वो आप मसाला इसमें डाल दीजिए और इसके बाद में आप मसाले को अच्छे तरह से पका लेंगे। दोस्तों इस वीडियो के बाद में आपको एक जो आम का अचार होता है उस पर बिल्कुल परफेक्ट वीडियो आएगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइबर कर लीजिए ताकि जो आप हमारी जो अगली वीडियो आएगी उसका आपको नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाएगा। अब हमारा मसाला जैसे पककर तैयार होता है तो इसमें डाल दीजिए केरी, जो हमने पहले से उबाल कर रखी थी वो इसमें डाल दीजिए और इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। दोस्तों अभी आपको ये मालूम चल जाएगा कि जो मैंने वीडियो में शुरू में बताया था दोनों आमों को लेकर, उसमें आपको बिल्कुल साफ फ़र्क नज़र आएगा और आपको बहुत ही अधिक सहायता मिलेगी अचार बनाने के लिए। तो दोस्तों ये जो तरीका मैंने बताया वो आपके लिए कितना हेल्पफुल रहता है, कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर आप मुझे बताइएगा। तो हमारी जो सब्ज़ी है बनकर तैयार हो चुकी है, इसको एक अलग प्लेट में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। आपको सब्ज़ी से मालूम चल रहा होगा कि जो हमने अलग-अलग वैरायटी के आम लिए थे उनमें कितना डिफरेंट होता है। तो दोस्तों अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता रहा हूँ कि जो हमने पीले वाले आम लिए थे ना, उनका छिलका निकल जाता है। थोड़ा सा पकाने के बाद में उनका छिलका निकल जाता है, कुछ इस तरीके से उनका छिलका निकल जाता है। जो पीले कलर के आम होते हैं उनमें ये छिलका बिल्कुल भी नहीं टिकता है और ये अलग हो जाता है। और जो गहरे हरे रंग का आम होता है उनमें ये छिलका नहीं निकलता है, कुछ इसकी तरह। तो दोस्तों सबसे बेस्ट रहता है गहरे हरे रंग का जो आम होता है वो अचार के लिए सबसे बेस्ट होता है। तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइबर। मिलते हैं अगले वीडियो में।